और देखिए, Pakistan जिस तरह से लगातार नापाक साजिशें घाटी को लेकर रचता है, हमारे सुरक्षा बल हर बार मुस्तैदी से उसका जवाब देते हैं और हर नापाक साजिश को नाकाम कर दिया जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे, Pakistan की बात करेंगे। Pakistan में इस वक्त खलबली मची हुई है, आटे की किल्लत से पूरे मुल्क में भुखमरी के हालात हैं और इसी बीच इंटरनेशनल फ्रंट पर Pakistan की एक और फजीहत हो गई है। Pakistan के खूंखार आतंकवादी अब्दुल रहमान मक्की को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने ग्लोबल आतंकवादी घोषित कर दिया है। हिंदुस्तान के खिलाफ आतंकवादी वारदातों में शामिल रहने वाला अब्दुल रहमान मक्की भारत के साथ साथ america में भी मोस्ट वांटेड आतंकी था। मक्की को भारत ने पिछले साल ही Global Terrorist की लिस्ट में डालने का प्रस्ताव दिया था, जिस पर चीन ने वीटो पावर का इस्तेमाल करके इस प्रस्ताव पर रोक लगा दी थी, लेकिन अब चीन इसे नहीं रोक पाया। UNSC ने मक्की को Global Terrorist की लिस्ट में डाल दिया। मक्की को Global Terrorist की लिस्ट में डाला जाना भारत के लिए जहां बड़ी कूटनीतिक स्तर पर जीत मानी जा रही है, तो वहीं Pakistan एक बार फिर से इंटरनेशनल मंच पर बेनकाब हो चुका है। तो अब्दुल रहमान मक्की का Global Terrorist की लिस्ट में नाम आना
बिजनेस लोन के लिए बैंक गए तो बिजनेस प्लान दिखाइए करके पूछते हैं। बिजनेस प्लान कैसे करना है, इसे प्रैक्टिकली सीखना है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड करें।
क्यों अहम माना जा रहा है, हम आपको उसे समझाएंगे। इसे आप उसकी टेरर फाइल से समझिएगा कि इसके पीछे का कारण क्या रहा है। दरअसल अब्दुल रहमान मक्की आतंकी संगठन जमात-उद-दावा से लगातार जुड़ा रहा है, एक्टिव मेंबर रहा है। ये मुंबई हमले के मास्टरमाइंड आतंकी Hafiz Saeed का बहनोई लगता है। लश्कर-ए-तैयबा में भी इसकी काफी अच्छी पैठ मानी जाती है। मक्की जम्मू कश्मीर में कई आतंकी वारदातों को अंजाम दे चुका है और इसकी कोशिश भी यही रहती है कि घाटी को कैसे दहलाया जाए। ये मुंबई हमले की साजिश में भी शामिल था और मौजूदा वक्त में अब्दुल रहमान मक्की Hafiz Saeed के संगठन के लिए पैसा जुटाने, नौजवानों को ब्रेन वॉश करके उसमें भर्ती करने का काम करता था। लेकिन ये बड़ी जीत भारत के लिए है, इसे Global Terrorist के लिस्ट में डाल दिया गया है। अब्दुल रहमान मक्की के गुनाहों की लिस्ट की अगर हम बात करें तो काफी लंबी है। कई ऐसे गुनाह हैं जो इसने किए हैं। मक्की 22 दिसंबर 2000 को हुए लाल किला अटैक की प्लानिंग और प्लॉटिंग में भी शामिल रहा है। इसके अलावा अगर बात करें तो 1 जनवरी 2007 को यूपी के रामपुर में सीआरपीएफ पर जो हमला हुआ था, इसके पीछे भी मक्की का ही हाथ माना जाता है। 26 नवंबर 2008 की हम बात करें तो मुंबई पर जो आतंकी हमले की साजिश रची गई थी, उसमें भी मक्की का
बिजनेस लोन के लिए बैंक गए तो बिजनेस प्लान दिखाइए करके पूछते हैं। बिजनेस प्लान कैसे करना है, इसे प्रैक्टिकली सीखना है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड करें।
नाम शामिल था। अब 12 फरवरी 2008 की बात करें तो श्रीनगर में हुए आतंकी हमले में भी मक्की हाथ था और ये एक्टिव मेंबर भी था।
30 मई 2018 को बारामूला हमले में भी मक्की शामिल था। इसके अलावा भी मक्की जम्मू कश्मीर में कई आतंकी वारदातों में शामिल था और इसकी कोशिश यही रहती है कि भारत को कैसे दहलाया जाए। लेकिन अब पाकिस्तान जो प्रोपेगेंडा रचता रहा है उसे उसी की भाषा में भारत ने जवाब दे दिया है। अब बात मोदी के सामने हम पाकिस्तान के सरेंडर की भी करेंगे कि कैसे मोदी ने पाकिस्तान को सरेंडर करने पर मजबूर कर दिया है। तो पाकिस्तान की इंटरनेशनल बेइज्जती लगातार हो रही है। एक तरफ महंगाई की मार से आवाम जूझ रही है, खाने तक के लाले पाकिस्तान के सामने इस वक्त पड़े हैं। आपको बता दें कि शहबाज शरीफ तमाम विदेशों में जाते हैं और मंच के सामने हाथ फैलाते हैं, दुनिया के सामने भीख मांगते हैं, लेकिन अब पाकिस्तान को उसी की भाषा में दुनिया भर से जवाब मिल रहा है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।